अच्छा अब यहाँ पे ध्यान दो यह second point क्या बोल रहा है एक matrix A of order n n order बोलने का मतलब कि square matrix है n by n order का ठीक है अगर rectangular matrix हम कभी बोलते ही नहीं है कि n order rectangular matrix होगा तो से हमें row column को specify करना होगा और अगर square matrix है 2 order का 2 by 2 order का तो से हम बोल देंगे order 2 ठीक है तो एक matrix of order n is set to satisfy the polynomial equation this ब्राबर देंगे इसका पहले मतलब संब्रोथ है हमारे पास fx हमारे पास एक polynomial equation fx ब्राबर से हो हमने जैसे 19th class में हम लोग पढ़ते है न अगर का polynomial equation वैसे हमने एक n order का polynomial equation दिया ऐसा 1 a2 x2 a3 x3 plus a n minus 1 x to the power n minus 1 plus a n x to the power n equal to 0 यह क्या हमारा यह एक n order का या n degree का polynomial equation है और a हमारे पास कोई square matrix है किसी भी order का square matrix है अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि यह जो a square matrix है इस polynomial equation को satisfy कर रहा है इसका क्या मतलग है कि तुम इसमें जहां जहां तुमें x दिख रहा है न वहां वहां तुम a डाल दो x को a से replace कर दो तो यह क्या हो जाएगा a to the power 0, a1, a to the power 1, a2, a to the power 2, a3, a to the power 3, plus and so on a to the power n, a power n minus 1, plus an, a to the power n, equal to null matrix यहां 0 लिखा है यह, यह null लिखा है क्योंकि left hand side में सब एक matrix है तो right hand side में भी matrix होना चाहिए ऐसा नहीं होगा कि matrix is equal to real number ऐसा नहीं कर सकते हैं अब ध्यान दो पहली बात हमने a को square matrix क्यों बोला because यहां तुम देखो a पे power 2 है तो a का positive integral power है a पे power 3 है a पे power n minus 1 है तो यह सब चीज तभी defined होगा न जिभी a square matrix होगा rectangular matrix का a square a cube यह तो defined ही नहीं होगा तो जब भी कोई matrix अगर किसी polynomial equation को satisfy कर रहा है तो उसका क्या मतलब है वो matrix एक square matrix है अब इसको तुम कैसे लिख सकते हो कि किसी भी matrix अगर हमारे पास a square matrix है तो अगर तुम इस पर एक 0 लोगे पावर लोगे तो यह 2 by 2 order का एक identity matrix है जैसे अगर मैंने a ले लिया ऐसी 1,2,3,4 ठीक है ना अब मैंने अगर बोला a square बताओ क्या होगा sorry a to the power 0 बताओ क्या होगा इसका मतलब 1,2,3,4 पावर 0 इसका मतलब क्या होगा यह 1,0,0,1 होगा 2 by 2 order का होगा ठीक है ना अब तुम देखो यह हमारे square matrix है तो इसको हम फिर कैसे लिख सकते है यहां से ध्यान से देखो इसको मैं ऐसे लिख सकते हो a to the power 0 i i का order क्या होगा identity matrix है इसका order क्या होगा जो a का order होगा अगर मैंने a को n by n order माल दिया तो इसे हम i n लिख लेंगे अतलब यह भी क्या हो जाएगा identity matrix n by n order क्या हो जाएगा प्लस क्या हो जाएगा a to the power 1 सेम जी a to and so on a to the n a to the power n is equal to that matrix यह ओ लिखा है ठीक है तो इसी को हम बोलते है क्या हम कि हमारे पास कोई polynomial equation है और उस polynomial equation को कोई एक square matrix satisfy कर रहा है तो हम क्या करेंगे x को उस square matrix से replace कर देंगे ठीक है तो इसी बात को यहाँ पे लिखा हुआ है देख लो यह पढ़ देना यहाँ पे यह बात यहाँ लिखे भी है ठीक है अब note में क्या मैं बोल रहा है वो देख लो अगर हमारे पास a एक non null square matrix है square भी matrix है और वो null भी नहीं है तब उस पर power जो zero होगा वो एक identity matrix हो जाएगा same order का मालों एक order n by n है और वो null भी नहीं है तो उस पर power अगर zero लोगे तो एक identity matrix आ जाएगा n by n order का clear है if a is not a null matrix अब अगर हमारे पास कोई null matrix है तो null matrix पर power zero वो defined नहीं होता है यह क्या हो जाएगा undefined उसके बाद यहाँ पर क्या बोला जा रहा है वो देख लो c में positive integral power of a matrix a is defined only when a is a square matrix यह बात तो अभी मैंने बोला कि अगर किस यह किसी भी matrix का तुम positive integral power define करना चाहते हो तो वो matrix square matrix होना चाहिए और अगर कोई matrix किसी polynomial equation को satisfy कर रहा है तो वो matrix b square matrix होना चाहिए clear हो गया तो यह था हमारा properties of multiplication clear होना चाहिए आपको अब देखो हम लोग क्या करेंगे जैसे NCRT के बाद ना बच्चे अब demand करेंगे कि अब NCRT में क्या है transpose symmetric skew symmetric तो उससे पहले हम लोग कुछ problems देख उसके बाद से अब लोग NCRT के next topic पे आएंगे क्योंकि syllabus complete करने से जादा important है समझना ठीक है different types के problem solve करना एक बाद क्योंकि mathematics में क्या है कि जब तक आप question नहीं solve करोगे आप math सीखनी सकते हो तो कुछ question जो easy question है वो मैं नहीं करूंगा वो मैं तुम्हें दे दूँगा solve करने क लिए अगर तुम्हें कोई doubt होगा तो तुम पोस सकते हो और जिस question को मुझे लगता है कि नहीं solve कराना चाहिए वो मैं solve करता हूंगा